आज का हमारा टॉपिक है chapter 2 polynomial introduction. तो आज हम चैप्टर 2 का introduction करने वाले हैं। अगर आप कंटिन्यू जुड़ते हैं तो आपका कंप्लीट सिलेबस कराऊंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर 2 का introduction. एक बात समझिए क्या है, सबसे पहले बोर्ड पे देखिए polynomials. Polynomials यानी बहुपद, बहुपद यानी बहुत सारे पद। अब देखो क्या होता है, सबसे पहले हम एक बात समझते हैं। देखिए कि कोई भी पद यानी कि कोई भी टर्म कैसे बनता है। टर्म देखिए कोई टर्म कैसे बनता है, ठीक है ना। अब टर्म देखिए प्लस या माइनस के साइन के बाद बनेगा, मल्टीप्लाई या डिवाइड का साइन इसके लिए यूज नहीं होगा। कहोगे ऐसा क्यों? देखिए जैसे कि हमने लिखा five x into six y, तो अब हमने लिखा ये फाइव सिक्स या थर्टी हो जाएगा एक्स वाई, तो ये एक टर्म है। मेरी बात को ध्यान से समझिए। लेकिन प्लस और माइनस में भी ऐसा होता है। देखिए अगर मैं लिखूं five x plus three x तो एट एक्स हो जाएगा, तो आप कहोगे यहाँ भी तो एक टर्म है। लेकिन अगर मैं लिख दूं five x plus three y लिख दूं, अब क्योंकि ये दोनों अनलाइक टर्म है, क्योंकि ये दोनों अनलाइक टर्म है तो ना आपस में ये ऐड हो सकते हैं और ना ही आपस में सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं। तो इसीलिए ये एक टर्म है और ये प्लस के निशान के बाद ये क्या हो गया, दूसरा टर्म हो गया। तो कैसे करेंगे टर्म का कैलकुलेशन, प्लस या माइनस के साइन के बाद। जैसे पांच एक्स प्लस तीन वाई माइनस सिक्स। अब इसमें कितने टर्म है, तीन टर्म है। मेरी बात समझ में आ रही है, प्लस और माइनस। हाँ ये ध्यान रखना है कि ये जो है अनलाइक टर्म है। अब बात कर लेते हैं डिग्री की। अब डिग्री क्या होती है, डिग्री क्या होती है, जैसे कि हमने लिखा five x cube plus four x square plus three x plus two. अब कोई आपसे पूछ दे बताओ इसकी डिग्री क्या है। चलो सबसे पहले आप मेरे को एक बात बताओ, आपसे मैं पूछ दूं आप कौन सी क्लास में पढ़ती हो या कहां तक पढ़े हो, तो आप कहोगे टेंथ में हूं। ये तो नहीं कहोगे मैं फिफ्थ पढ़ा हूं। बात समझ में आ रही? यानी आपकी जो हाईएस्ट डिग्री है वो बताओगे। कोई कोई किसी से पूछ दे आप कितने पढ़े हो, वो बीए भी पढ़ा होगा एमए भी पढ़ा होगा, तो क्या बताएगा, मैं एमए हूं, यानी वो अपनी हाईएस्ट वाली डिग्री बताएगा। तो यहाँ भी देखिए जो वेरिएबल है, अब कोई ये मत पूछ देना वेरिएबल क्या होता है, पूछोगे नहीं पता वेरिएबल, सुनो ध्यान से क्या होता है, बताना तो पड़ेगा ही ना। देखो ये जो फाइव है ये है कांस्टेंट और ये जो एक्स है ये है वेरिएबल। क्या देखिए जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, फिक्स होती है। फाइव है कांस्टेंट है, आप उसको कहीं भी लिखोगे उसकी वैल्यू फाइव ही रहने वाली है। लेकिन अगर x है तो x की वैल्यू कहीं फाइव आएगी, कहीं टेन आएगी, कहीं सिक्स आएगी, कहीं जीरो आएगी, यानी इसकी वैल्यू बदलती रहेगी। तो x क्या है, वेरिएबल है, ठीक। तो वेरिएबल की जो डिग्री है, वेरिएबल की डिग्री कितनी है, तीन भी है, दो भी है, एक भी है। लेकिन हमें कौन सी बतानी है, हमें बतानी है हाईएस्ट वाली डिग्री। हमें कौन सी डिग्री बतानी है? हमें हाईएस्ट वाली डिग्री बतानी होती है हमेशा। क्लियर है? अब इसी डिग्री के बेस पे जो पॉलिनोमियल है उसको थ्री टाइप में डिवाइड किया गया है। अब आप कहोगे ये पॉलिनोमियल क्या है, मेरी बात को ध्यान से, किसको पॉलिनोमियल कहेंगे? अब यहां तक समझ गए, टर्म समझ गए, डिग्री समझ गए, अब किसे पॉलिनोमियल कहेंगे किसे नहीं कहेंगे। ये जो वेरिएबल है x है, जो इसका जो पावर है, जो इसकी जो डिग्री है वो होल नंबर होना चाहिए। अब ये मत कहना कि हम ये भी भूल गए होल नंबर क्या होता है, थोड़ा डिटेल में बता दूं तो डिटेल में सुन लो। डिटेल में क्या, अगर x है, अगर x है, अगर उसकी पावर वन अपॉन टू है, वन अपॉन थ्री है, या फोर, मतलब फ्रैक्शन में है, किस में है, फ्रैक्शन में है, मिक्स मतलब five upon four, three upon two, तो यानी कि वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। देखिए बात समझ लाइए, पॉलिनोमियल क्या नहीं होगा, फिर जो बच गया वो सारा पॉलिनोमियल होगा। दूसरा जो x है, जो इसकी डिग्री है, अगर माइनस में हो जाए, किस में हो जाए, अगर माइनस में हो जाए, ठीक, तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं होगा। बात समझ में आ गई आप सभी के, नहीं होगा। तीसरा क्या, अगर ये x खुद अपने आप अपॉन में चला जाए, या यानी कि ये अपॉन में लिखा हो, जो वेरिएबल है कहीं पर, जो वेरिएबल है कहीं पर वो अपॉन में लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्या है, जो वेरिएबल है वो रूट में नहीं होना चाहिए। देखिए ये चार कंडीशन है, कहने को तो सीधा आप कह दो होल नंबर, लेकिन अगर सही से डिटेल में समझो तो ये चारों कंडीशन अगर है तो वो पॉलिनोमियल नहीं होगा, वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। जैसे मैं आपसे कह दूं, आपसे मैंने पूछा बताओ क्या ये पॉलिनोमियल है, आप कहोगे जी बिल्कुल है। क्यों कहोगे बिल्कुल है? हमने रूट के बारे में बताया था। कहोगे नहीं ऐसा नहीं है, आपने बताया था कि वेरिएबल पे रूट होगा तो वो पॉलिनोमियल नहीं होगा, पर यहां तो वेरिएबल के ऊपर रूट है ही नहीं ना, यहां तो कांस्टेंट जो वैल्यू है उसके ऊपर रूट है, उसके ऊपर है तो रहने दो। हमने तो सिर्फ यहां पे वेरिएबल के बारे में बात की है, की है या नहीं किया बताइए, की है ना, ओनली किसके बारे में बात करिए, वेरिएबल के बारे में। तो कांस्टेंट पे अगर रूट है तो कोई मैटर नहीं करता। बताइए बात समझ में आ गई, कांस्टेंट पे अगर रूट है डजेंट मैटर। क्लियर है, बात समझ में आई? चलें आगे। चलिए अब मैं नेक्स्ट आपसे पूछ दूं, अब मैं आपसे पूछ दूं बताओ क्या ये पॉलिनोमियल है? अब कहोगे नहीं है जी, नहीं है, क्योंकि एच सिक्स तो है ही, इस बार जो वेरिएबल है वो भी रूट में आ गया, यानी कि ये पॉलिनोमियल नहीं है। तीसरा मैं आपसे पूछ दूं, अब कोई आपसे पूछ दे कि एक बात बताओ, क्या ये पॉलिनोमियल है? आप कहोगे अरे यहां तो जो x है वो रूट में है तो पॉलिनोमियल नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा रुको, देखो यहाँ स्क्वायर भी है ना, स्क्वायर से रूट कट जाएगा, इधर चढ़ जाएगा, तो यानी कि 25x हो जाएगा। ठीक, देखिए बात को समझिए, तो ये पॉलिनोमियल हो गया ना, हो गया नहीं हो गया? थोड़ा आंख नाक कान खुले रखना है आपको, ऐसा नहीं कि आपने बस देखा और लगा दिया टिक, क्योंकि अब तो ट्रिक मार्क वाले क्वेश्चन आएंगे, सही या गलत। पहले क्या होता था, आपने थोड़ा बहुत गलत भी लिखा नंबर मिल जाता था, अब सही या गलत तो बहुत ध्यान से सोचना होगा आपको कि ये पॉलिनोमियल है या नहीं है। बताइए बात समझ में आ गई आप सभी के? चलिए आप इसे नोट कीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे। डिग्री के बेस पे जो पॉलिनोमियल को है किस किस टाइप में डिवाइड किया गया, आइए समझते हैं। जैसे कि मैंने यहां लिख लिया एक, अब आप देखिए सबसे पहले पहला देखिए टर्म x प्लस फाइव, यहां जो डिग्री है कितनी है, वन है। यहां जो जो डिग्री है वो कितनी है, टू है। आपको पता है, पहले ही बता चुका हूं, डिग्री हाईएस्ट वाली लेनी है। यहां जो है डिग्री है वो कितनी है, थ्री है। बात समझ में आ रही है? डिग्री वन है, डिग्री टू है और डिग्री कितनी है, थ्री है। बात दिख रहे हैं आप लोग? तो ये जो है आपका, ये एक चीज का और ध्यान रखें, जो x है, x बराबर जीरो नहीं होना चाहिए। जो x है उसकी जो वैल्यू है वो जीरो नहीं होना चाहिए। वन टू थ्री कुछ भी हो सकता है बट जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो डिग्री वन है, इसका मतलब इसको हम इधर लिख देते हैं x equal to not zero. तो डिग्री जो है इससे वो ये हो गया लीनियर पॉलिनोमियल, ये आपका हो गया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और ये आपका हो गया क्यूबिक पॉलिनोमियल। बात समझ में आ गई? लीनियर पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और ये आपका हो गया क्यूबिक पॉलिनोमियल। अब देखिए zero of polynomial, zero of zero of polynomial क्या होता है? हमने नाइन्थ क्लास में करे ना रिमाइंडर थ्योरम कि अगर हमने किसी इक्वेशन में वैल्यू पुट कर दी, ए, कोई पॉलिनोमियल में हमने वैल्यू पुट कर दी तो जीरो आ गया, तो हम कहते हैं ये इसका जीरो है, ठीक है। तो आप कैसे जीरोस निकालते हैं, जीरोस कैसे निकालेंगे? जैसे लीनियर पॉलिनोमियल है, लीनियर पॉलिनोमियल हम मान लेते हैं, लीनियर पॉलिनोमियल है a x plus b, a x plus b क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल है, ठीक है। तो ए एक्स प्लस बी एक लीनियर पॉलिनोमियल है, हम ले कर लेते हैं let k is the जीरो, ठीक, k is the zero, zero हम मान लेते हैं, ठीक है, k इसका जीरो। तो अब यहां पर a x की जगह क्या आ जाएगा, k आ जाएगा, plus b equal to zero. चलिए ए के प्लस का भी इधर गया माइनस बी, के इक्वल टू आ गया माइनस बी, ये अपॉन में आ जाएगा ए। अब यहां पर जो बी है, बी क्या है, एक कांस्टेंट टर्म होगा, और जो ए है वो कोफिशिएंट ऑफ, कोफिशिएंट ऑफ एक्स होगा। अब कहोगे ये क्या है, आपसे कोई कह दे कि एक बात बताओ, फाइव एक्स प्लस फोर एक नंबर है, ये एक लीनियर polynomial है, इसका जीरोस बताओ क्या होगा। तो k इक्वल टू अभी अभी मैंने क्या बताया आपको, minus b upon a, constant term, ये हमारा कांस्टेंट टर्म है, और ये कोफिशिएंट। अब आप कहोगे कोफिशिएंट क्या होता है, पढ़ा होगा नहीं तो नहीं पढ़ा होगा सुन लो ध्यान से, आदत है भूल जाने की, भूलेंगे नहीं तो कंप्यूटर हो जाएंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो याद रखना पड़ेगा ना। क्या है समझिए, देखिए जैसे x square plus five x plus three है, ठीक, यहाँ टू एक्स स्क्वायर लिख लेते हैं। अब कोई हमसे पूछेगा कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, टू। कोई पूछेगा एक्स का कॉफिशिएंट क्या है, तो एक्स का कॉफिशिएंट है पाँच। और कोई पूछेगा एक बात बताओ इसमें कांस्टेंट टर्म कौन सा है, तो थ्री एक क्या है, कांस्टेंट टर्म है। बताइए बात समझ में आ गई आप सभी के? चलें आगे, चलिए तो k बराबर अभी क्या बताया, माइनस बी। अब देखिए माइनस फोर, और ये हमारा जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स यानी कि फाइव आ गया। अब कहोगे क्या क्या रियली में जीरो है। अब आप देखिए let p x equal to five x plus four, हम एक नंबर ले लेते हैं, बताइए कोई दिक्कत। अब यहां पर क्या करते हैं, हम x की जगह ले लेते हैं minus four upon five, five into x की जगह हम लिखेंगे minus four upon five plus five से फाइव कट गया, माइनस फोर प्लस फोर, पता ये जीरो आ गया नहीं आ गया, आ गया ना। इसी को हम जीरो ऑफ polynomial कहते हैं। देखिए जब आप लीनियर polynomial पढ़ेंगे तो इसका एक जीरो हो गया, जब आप क्वाड्रेटिक पढ़ेंगे तो इसके दो जीरोज होंगे, जिसे आप अल्फा और बीटा में पढ़ेंगे, जिसे मैं नेक्स्ट जो है एक्सरसाइज में पढ़ाऊंगा। और इसमें आपको अल्फा, बीटा और गामा इसके तीन जीरोज होते हैं, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, वो भी हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में पढ़ेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज में मैं आपको चैप्टर 2.1 कराऊंगा NCERT का, और साथ ही आपको वर्कशीट भी दूंगा।